नमस्कार बच्चों, आज हम एक्सरसाइज 5.2 के जो सवाल नंबर 9 कर लिए थे उससे आगे सवाल नंबर 10 कर रहे हैं, जिसमें हमें दिया हुआ है किसी समांतर श्रेणी का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है, उसका सार्वंतर ज्ञात कीजिए। हमें ये दिया हुआ है कि एक समांतर श्रेणी उसका सत्रहवां पद सत्रहवां पद ए सत्रह, उसके दसवें पद से सात अधिक है, यानी दसवें पद में अगर सात जोड़ दें तो सत्रहवें पद के बराबर हो जाएगा। दसवें पद से सात अधिक, सात अधिक का मतलब सात जोड़ना है दसवें पद में, सत्रहवां पद आ जाएगा। सार्वंतर ज्ञात कीजिए, हमें सार्वंतर निकालना है। जैसा हमें पता है ए सत्रह का मतलब होता है ए प्लस सोलह डी, ए दस का मतलब ए प्लस नौ डी प्लस सात। एक तरफ ले जाएंगे ए प्लस सोलह डी माइनस ए माइनस नौ डी बराबर सात, ए से ए कैंसिल, सोलह डी में से नौ डी घटाएंगे सात डी बराबर सात, डी का मान आ गया एक, जो कि इसका हल है। एक समांतर श्रेणी दी हुई है तीन पंद्रह सत्ताईस उनचालीस, और कौन सा पद चौपनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक होगा, ये हमें पूछा गया है। तो प्रश्न अनुसार माना एनवां पद चौपनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है, हम मान के चलते हैं कि चौपनवा पद जो है वो एक सौ बत्तीस अधिक, एनवा पद जो है वो चौपनवें पद से एक सौ अधिक बत्तीस अधिक है। एनवा पद यानी ए एन, चौपनवा पद यानी ए चौपन, इससे एक सौ बत्तीस अधिक है यानी इसमें एक सौ बत्तीस जोड़ देंगे। अधिक का मतलब जोड़ना, कम का मतलब घटाना। एनवा पद ए प्लस एन माइनस एक डी, चौपनवा पद ए प्लस तिरपन डी प्लस एक सौ बत्तीस, एक तरफ ले लें इन दोनों को तो ये आ जाएगा ए प्लस एन माइनस एक डी माइनस ए माइनस तिरपन डी बराबर एक सौ बत्तीस। ए से ए कट जाएगा, जो दी गई समीकरण है ए पी, जिसमें हमें दिया हुआ है तीन, पंद्रह, सत्ताईस, उनचालीस, इसमें डी का मान निकाल लेते हैं। डी का मान होता है A two minus A one यानी पंद्रह माइनस तीन बारह। डी का मान बारह रखेंगे, एन माइनस एक गुणा बारह माइनस तिरपन गुणा बारह बराबर एक सौ बत्तीस। हल करेंगे इसको तो ये आ जाएगा बारह एन माइनस बारह माइनस गुना करेंगे बारह तीन छत्तीस और बारह पाँच साठ बराबर एक सौ बत्तीस। हमें एन का मान निकालना है, एक सौ बत्तीस प्लस छः सौ छत्तीस प्लस बारह, एन बराबर बारह भाग में आ जाएगा, इनका जोड़ करेंगे जीरो, एक और तीन चार, तीन सात और एक आठ, एक और छः और एक सात, भाग देंगे बारह छिके बहत्तर, छः बारह पाँच साठ, एन का मान साठ, अर्थात पैंसठवां पद चौपनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है। इस प्रकार से सवाल नंबर ग्यारह हल किया जाए। क्वेश्चन नंबर बारह, दो समांतर श्रेणियों का सार्वंतर समान है। हमें दो अलग अलग समान समांतर श्रेणियां दी हुई हैं और इन दोनों समांतर श्रेणियों का सार्वंतर हमें समान दिया हुआ है। तो माना दो समांतर श्रेणियों के प्रथम पद हम मान के चलते हैं, पहले का ए एक है, दूसरे का ए दो है। सार्वंतर, चूंकि सार्वंतर दोनों के समान दिए हैं इसलिए हम मान लेते हैं डी है। प्रश्नानुसार सौवें पदों का अंतर यानी पहली समांतर श्रेणी का सौवां पद और दूसरी समांतर श्रेणी के सौवें पद का अंतर सौ दिया हुआ है, अर्थात ए वन प्लस निन्यानवे D minus A two plus निन्यानवे डी बराबर सौ, ए वन प्लस निन्यानवे D minus A two minus निन्यानवे डी बराबर सौ, ये कैंसिल हो जाएगा। A one minus A two का मान हमारे पास आ गया सौ। हमें हजारवें पदों का अंतर ज्ञात करना है। हजारवां पद ए हज़ार, ये हमें ज्ञात करना है। हजारवां पद लिखेंगे तो ये लिखा जाएगा ए एक प्लस नौ सौ निन्यानवे डी माइनस ए दो प्लस नौ सौ निन्यानवे डी। हल करेंगे तो ये आ जाएगा ए एक प्लस नौ सौ निन्यानवे डी माइनस ए दो प्लस माइनस नौ सौ निन्यानवे डी। नौ सौ निन्यानवे डी से नौ सौ निन्यानवे डी कट जाएगा, ये बराबर बचेगा ए एक माइनस ए दो के, और ए एक माइनस ए दो का मान सौ दिया हुआ है। अतः दो समांतर श्रेणियों के जो हजारवें पदों का अंतर है वह भी सौ होगा। हमें यह पूछा हुआ है कि तीन अंकों की कितनी संख्याएं हैं जो सात से विभाज्य है, अर्थात ऐसी तीन अंकों की संख्या जिसमें सात का पूरा पूरा भाग जाता है, हमें वो ज्ञात करना है। इसको ज्ञात करने के लिए देखो, स्टार्टिंग में तीन अंकों की संख्या का मतलब है एक सौ सौ से स्टार्ट होती हैं और अंतिम तीन अंकों की संख्या नौ सौ निन्यानवे होती है। इनमें सात से विभाज्य अगर संख्या ज्ञात करें तो सबसे पहले सौ में सात का भाग दे लेते हैं प्रारंभिक सात से विभाज्य संख्या प्राप्त करने के लिए। अगर भाग देंगे सात एकम सात, तीन तीस, सात चौके अट्ठाईस। अगर यहाँ पर पाँच और जुड़ जाता तो ये पूरा पूरा भाग जा सकता था, सात पाँच पैंतीस तक। अभी इसमें से इस फल दो बच रहा है, लेकिन अगर पाँच और जुड़ जाए तो पूरा पूरा भाग जा सकता है। अर्थात हमारे पास पहली तीन अंकों की सात से विभाज्य संख्या बराबर एक सौ पाँच होगी। फिर एक सौ पाँच के बाद जो बनेगी एक सौ बारह, एक सौ उन्नीस, एक सौ छब्बीस चलती जाएंगी। अंतिम सबसे बड़ी संख्या जो होती है तीन अंकों की वो नौ सौ निन्यानवे होती है। हमें ज्ञात करना है कि अंतिम सात से विभाज्य बड़ी संख्या कौन सी होगी, तो वही नियम, सबसे बड़ी संख्या नौ सौ निन्यानवे में सात का भाग देंगे, जो शेषफल बचेगा वो घटा देंगे इसमें से।
उसमें तो क्या था, शेषफल बचना नहीं चाहिए था। शेषफल बच रहा है तो उसमें कुछ आगे वाली संख्या लेंगे जिससे कि हमें इससे बड़ी संख्या प्राप्त हो सके। अगर घटा देते तो अठानवे आता, अठानवे सात से भाग तो चला जाता है, लेकिन वो दो अंकों की बन जाती, तीन अंकों की नहीं रहती, इसलिए अगली संख्या लेके चलते हैं। इसमें पीछे वाली संख्या लेनी है, इसलिए शेषफल घटाएंगे। सात एकम सात, दो उनतीस, सात चौके अट्ठाईस, एक उन्नीस, सात दूनी चौदह, पाँच। नौ सौ निन्यानवे में से पाँच घटा दीजिए, यह आ जाएगा नौ सौ चौरानवे। नौ सौ चौरानवे ऐसी संख्या है जिसमें सात का पूरा पूरा भाग जाता है। तो यहाँ पे अंतिम संख्या जो बनेगी वो हो जाएगी नौ सौ चौरानवे। अब समांतर श्रेणी हमने परिभाषित कर दी, तीन अंकों की हैं ये सारी संख्याएं जिनमें सात का पूरा पूरा भाग जाता है। हमें ये देखना है कि ये कितनी संख्याएं हैं, पदों की संख्या ज्ञात करनी है। इसके लिए ए का मान 105, डी का मान 112 माइनस एक सौ पाँच यानी सात, और ए एन का मान अंतिम पद नौ सौ चौरानवे। लेकिन ए एन का सूत्र था ए प्लस एन माइनस एक गुणा डी, नौ सौ चौरानवे बराबर एक सौ पाँच प्लस एन माइनस एक गुणा सात। हल करेंगे, नौ सौ चौरानवे माइनस एक सौ पाँच बराबर सात एन माइनस सात। ये घटाएंगे, चौदह में से पाँच के नौ, आठ, आठ, ये माइनस का सात प्लस का सात हो जाएगा बराबर सात एन। हमें एन का मान ज्ञात करना है तो ये हो जाएगा नौ और सात, सोलह, एक, आठ और एक नौ बटे सात, सात एकम सात, एक उन्नीस, सात दूनी चौदह, पाँच छप्पन, सात आठ छप्पन, अर्थात सात से विभाज्य हमारे पास तीन अंकों की 128 संख्याएं होंगी, या ये कह सकते हैं कि 128 ऐसी संख्याएं होंगी जिनमें सात, तीन अंकों की ऐसी संख्याएं जिनमें सात का पूरा पूरा भाग जाता है। कुछ इसी प्रकार का सवाल फिर है। अब की बार सात से विभाज्य न कहकर चार से कितने गुणज हैं वो पूछ लिया। दस और 250 के बीच में पूछा जा रहा है, तो हमें पता है दस और 250 के बाद में दस के बाद बारह ऐसी संख्या है जिसमें चार का भाग जाता है, बारह के बाद सोलह, बीस, इस तरह से ये चलते रहते हैं। अगर हम ये देखें कि 250 के आसपास बीच में कहा है तो 250 से छोटी संख्या ऐसी कौन सी है जिसमें चार का भाग जाता है। 250 में चार का भाग दे के देख लेते हैं। चौबीस, एक दस, चार दूनी आठ, दो कम हो जाएगा। अगर दो कम करेंगे 248 ऐसी संख्या है जिसमें चार का पूरा पूरा भाग जाता है।
ये संख्याएं हमें ज्ञात करनी है कि ये कितनी संख्याएं हैं। वही सेम तरीका, ए बराबर बारह, डी बराबर चार, इस बार चार का गुणज दिया इसलिए ए एन का बराबर दो सौ अड़तालीस, ए एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी, ए एन का मान दो सौ अड़तालीस, ए का मान बारह, एन माइनस एक गुना चार, दो सौ अड़तालीस, ये प्लस का बारह माइनस का हो जाएगा, इधर ब्रैकेट खोल देंगे चार एन माइनस चार, ये घटाएंगे तो ये बच जाएगा छः छत्तीस, दो सौ छत्तीस, ये प्लस का चार बराबर चार एन, एन का मान निकालना है, चार गुना में है भाग में चला जाएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे दो सौ चालीस बटे चार अर्थात साठ। साठ ऐसी संख्याएं हैं दस और दो सौ पचास के मध्य जो कि चार के गुणज हैं। अगला सवाल, एन के किस मान के लिए दोनों समांतर श्रेणियों तिरसठ, पैंसठ, सड़सठ, डैश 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 और तीन दस सत्रह के एन में पद समान बराबर होंगे या समान होंगे। सबसे पहले जो प्रथम एपी दे रखी है उसको लेके चलते हैं, हम उसका एनवा पद निकालेंगे। ए का मान तिरसठ, डी का मान पैंसठ माइनस तिरसठ, दूसरा पद माइनस प्रथम पद यानी दो। ए एन का सूत्र ए प्लस एन माइनस एक गुना डी, ए तिरसठ प्लस एन माइनस एक गुना डी दो। हल करेंगे तिरसठ प्लस दो एन माइनस दो या फिर इकसठ प्लस दो एन, ये प्रथम समांतर श्रेणी का एनवां पद है। दूसरी समांतर श्रेणी लेके चलते हैं, तीन दस सत्रह डैश डैश डैश, इसका एनवां पद निकालेंगे। इसमें प्रथम पद तीन है, सार्वंतर दस माइनस तीन यानी सात है। एनवां पद निकालने का सूत्र ए प्लस एन माइनस एक गुना डी, मान रखेंगे ए एन बराबर तीन प्लस एन माइनस एक गुना डी, जो हो जाएगा तीन प्लस सात एन माइनस सात या सात एन माइनस चार। प्रश्नानुसार दोनों के एन में पद बराबर हैं। अगर दोनों के एन में पद बराबर हैं तो इसका मतलब इकसठ प्लस दो एन जो है वो बराबर है सात एन माइनस चार के। हल करेंगे, इस दो एन को इधर उस चार को इधर ले जाते हैं, ये माइनस का चार इधर आएगा प्लस का चार हो जाएगा, इकसठ प्लस चार बराबर सात एन माइनस दो एन, इकसठ प्लस चार पैंसठ बराबर पाँच एन, एन का मान निकालना है पैंसठ बटे पाँच तेरह, अर्थात तेरहवां पद ऐसा है जो दोनों समांतर श्रेणी में समान होगा, बराबर होगा।
सवाल नंबर सोलह, हमें एक ऐसी समांतर श्रेणी ज्ञात करनी है जिसका तीसरा पद सोलह है। तीसरा पद सोलह अर्थात हमें दे रखा है कि ए तीन का मान सोलह है। ए तीन का मतलब ए प्लस दो डी बराबर सोलह, समीकरण एक दी हुई है हमें। सातवां पद पांचवें पद से बारह अधिक, सातवां पद ए प्लस छः डी, पांचवां पद ए प्लस चार डी प्लस बारह। एक तरफ लेंगे ए प्लस छः डी माइनस ए माइनस चार डी बराबर बारह, ए से ए कट जाएगा, छः में से चार घटाएंगे दो डी बराबर बारह, इससे डी का मान आ जाएगा छः। समीकरण एक में रखेंगे, अगर समीकरण एक में रखते हैं तो ए प्लस दो गुणा छः बराबर सोलह या ए प्लस बारह बराबर सोलह, ए का मान आ जाएगा सोलह माइनस बारह यानी चार। ए का मान आ गया, डी का मान आ गया, समांतर श्रेणी लिख सकते हैं, अतः समांतर श्रेणी हो जाएगी पहला पद चार, दूसरा पद डी जोड़ के प्राप्त होगा, लिख देते हैं ए वन का मान चार, ए टू का ए वन में डी जोड़कर चार प्लस छः यानी दस, ए थ्री ए टू में डी जोड़कर दस प्लस छः सोलह, ए फोर तीसरे में डी जोड़कर सोलह प्लस छः बाईस, अर्थात हमारे पास समांतर श्रेणी चार दस सोलह बाईस एक समांतर श्रेणी को व्यक्त करती है। सत्रहवां सवाल, एक ए पी तीन आठ तेरह दो सौ तिरपन में अंतिम पद से बीसवां पद ज्ञात कीजिए। हमें जो अंतिम पद है उससे बीसवां पद यानी पीछे का बीसवां पद निकालना है। इस समांतर श्रेणी में देखें तो हमारे पास पहले अंतिम से बीसवां पद निकालने के लिए एक आसान तरीका तो ये रहेगा कि पूरी समांतर श्रेणी को उल्ट लेते हैं, बदल लेते हैं, अंतिम पद को प्रथम पद और प्रथम पद को अंतिम पद बना देते हैं, उसके बाद में उसका बीसवां पद निकालेंगे तो बड़ी आसानी से ये मान निकल जाएगा। I think वो सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये सारी बढ़ते क्रम में है। जब उल्टी एपी बनाएंगे, इसकी क्रम परिवर्तित करेंगे तो हमारे पास एपी कुछ इस प्रकार से बन जाएगी दो सौ तिरपन, इसमें पाँच जुड़ता जा रहा है, अब पाँच घटाते जाओ, दो सौ अड़तालीस, दो सौ तैंतालीस और इस तरह से ये हमारे पास एपी बन जाएगी, जिसका अंतिम पद जो होगा वो तेरह, आठ और तीन होगा। अब इसका अंत से जो बीसवां पद निकालना था वो शुरू से बीसवें पद में बदल गया। ए का मान दो सौ तिरपन, डी का मान दो सौ अड़तालीस माइनस दो सौ तिरपन अर्थात माइनस का पाँच, एन बराबर बीस, तो ए एन का मान निकाल सकते हैं ए प्लस एन माइनस एक गुणा डी।
ए यानी दो सौ तिरपन प्लस बीस माइनस एक गुणा डी माइनस पाँच, दो सौ तिरपन माइनस उन्नीस गुणा पाँच, दो सौ तिरपन माइनस पचानवे घटाएंगे, तेरह में से पाँच गए आठ और चौदह में से नौ गए पाँच, एक सौ अट्ठावन आंसर है इसका। अर्थात अंत से बीसवां पद जो होगा वो एक सौ अट्ठावन होगा। किसी एपी के चौथे और आठवें पदों का योग चौबीस है, यानी हमें एक तो चौथा पद ए चार, आठवां पद ए आठ, इनका योग दिया हुआ है चौबीस, और छठे और दसवें पदों का योग, छठा पद और दसवां पद, इनका योग दिया हुआ है चौवालीस। चौथे पद का मतलब ए प्लस तीन डी, आठवें पद का मतलब ए प्लस सात डी बराबर चौबीस। ए और ए जुड़कर दो ए बना देंगे, तीन डी और सात डी जुड़कर दस डी बराबर चौबीस। समीकरण एक बन गई। ए छः का मतलब ए प्लस पाँच डी, ए दस का मतलब ए प्लस नौ डी बराबर चौवालीस। ए और ए जुड़कर दो ए, नौ और पाँच चौदह डी बराबर चौवालीस। समीकरण दो, एक और दो को हल करेंगे। समीकरण दो में से एक को घटाने पर एक रैखिक समीकरण है। रैखिक समीकरण को हल करने के लिए विलोपन विधि का उपयोग कर रहे हैं। दो ए प्लस चौदह डी बराबर चौवालीस, दो ए प्लस दस डी बराबर चौबीस, घटाएंगे, ये कट जाएगा, चार डी बराबर बच जाएगा बीस, डी का मान आ जाएगा पाँच। समीकरण एक में रख देते हैं। समीकरण एक से ज्ञात करें तो दो ए प्लस हमारे पास है दस गुणा डी बराबर चौबीस, दो ए प्लस पचास बराबर चौबीस, दो ए बराबर चौबीस माइनस पचास या दो ए बराबर माइनस का छब्बीस, ए का मान आ जाएगा माइनस तेरह। हमें प्रथम तीन पद निकालने को कहा है, तो प्रथम पद तो हो जाएगा हमारे पास माइनस तेरह, दूसरा पद प्रथम पद में डी जोड़कर माइनस तेरह में पाँच जोड़कर यानी माइनस आठ, तीसरा पद दूसरे पद में डी जोड़कर माइनस आठ में पाँच जोड़ेंगे माइनस तीन, अर्थात समांतर श्रेणी बन गई माइनस तेरह माइनस आठ माइनस तीन डैश डैश डैश। इस प्रकार से इस प्रश्नावली पाँच पॉइंट दो के सवाल हमें हल करने हैं। कोशिश करें, दो सवाल और रह गए जो नेक्स्ट क्लास में आपको करवा दिए जाएंगे। Thank you.